साथियों आप सापका स्वागत है और मैं आशा करता हूँ कि आप सब का वैक्सीन का कम से कम एक डोज लग गया होगा लेकिन उसके बावजूद भी मेरी आप सब मित्रों से प्राक्षना भी है सदन में भी सभी साथियों से प्राक्षना है कि हम सब कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करने में सयोग दे अब ये वैक्सीन जो है बाहू पर लगती है और जब वैक्सीन बाहू पर लगती है तो आप बाहू बली बन जाते हैं और कोरोना के खिलाब लडने के लिए बाहू बली बनने का एक ही उपाय है कि आपके बाहू पर वैक्सीन लगवा दीजिए अब तक चालिस करोड से जादा लोग कोरोना के खिलाब लड़ाई में बाहू बली बन चुके हैं आगे भी बहुत तेज गती से इस काम को आगे बढ़ाये जा रहा है ये पैंडेमिक ऐसी महामारी है जो पूरे विश्व को अपनी चपेट में लिया हुआ है पूरी मानवजाद को अपनी चपेट में लिया हुआ है और इसलिए हम चाहते हैं कि संसद में भी इस पैंडेमिक के समन्द में सार्थक चर्चा हो सबसे प्राथ्विक्ता देते हुई इसकी चर्चा हो और सारे ब्यावारू सुझाव सभी मान्य सांसदों से मिले ताकि पैंडेमिक के खिलाप लड़ाई में बहुत नयापन भी आ सकता है कुछ कमिया रहे गई हो तो उसको भी ठीक किया जा सकता है और इस लड़ाई में सब साथ मिलकर के आगे बढ़ सकते हैं मैंने सभी फ्लोर लीडर से भी आगर किया है कि अगर कल शाम को बेसमय निकाले तो पैंडेमिक के समन में सारी विस्तुत जानकारी उनको भी मैं देना चाहता हूँ तो हम सदन में भी चर्चा चाहते हैं और सदन के बहार भी सभी फ्लोर लीडर से क्योंकि लगातार मैं मुख्यमेंत्रियों से मिल रहा हूँ अलग-अलग फोरम में सप्रकार की चर्चा हो रही है तो फ्लोर लीडर से भी मैं चाहता हूँ कि सदन चल रहा है तो एक सुविदा जनक होगा तो रूबरू मिलकर को इसकी बात होगी साथ्यों ये सदन परणामकारी हो शार्थक चर्चा के लिए समर्पित हो देश की जनता जो जवाब चाहती है वो जवाब सरकार को देने की पूरी तैयारी है मैं सभी मान्य सांसदों से सभी राजलितिक दलों से आगरत करूँगा कि वो तीखे से तीखे सवाल पूछे थारदार सवाल पूछे लेकिन शान्त बातावरण में सरकार को जवाब का मोका भी दे ताकि जनता जनादन के पास सत्य पहुचाने से लोकतंत्र को भी ताकत मिलती है जनता का भी विश्वाद बढ़ता है और देश की गती भी तेज होती है प्रगती की साथवाई सत्र अंदर की बवस्ता पहले के तरह नहीं है सब साथ बैठकर के काम करने वाले क्योंकि करिब करिब सब का वैक्षिनेशन हो चुका है मैं फिर एक बार आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और आपसे भी आग्रह करता हूँ आप खुद को समालिए और हम सब मिल करके देश की आशा अकांग्षाओ को पार करने के लिए साथ मिल के प्रयास करें बहुत बहुत धन्यवाद साथियों